हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो यार बहुत सारे मुझे ना कमेंट्स आते हैं कि हमें भी cloud kitchen ओपन करना है, cloud kitchen ओपन करना है, इसके बारे में बताओ। एंड मुझे लगा कि बारे में बताने से पहले मुझे आपको कुछ दिखाना चाहिए। मुझे आपको दिखाना चाहिए कि एक cloud kitchen जब हम रन करते हैं तो हमारा दिन कैसा जाता है, मतलब दिन में क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ती हैं, कितने चक्कर लगाने पड़ते हैं। क्योंकि आज हमने cloud kitchen को सुबह 11 बजे से रात के 2 बजे तक ओपन रखा एंड पूरी भागा दौड़ी मैं दिखाने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में कि आखिर कैसे मेरा पूरा दिन जाता है। तो मेरी मॉर्निंग स्टार्ट होती है चॉपिंग करने से, क्योंकि सबसे पहले हम सब्जियों को चॉप करके रखते हैं ताकि जैसे ही हमारे पिज़्ज़ा बर्गर का ऑर्डर आए फटाफट से हम उसमें सारी वेजीज डाल दें और हमारा टाइम सेव हो सके। तो सबसे पहले हमारे पास आता है वेजी ओवरलोडेड पिज़्ज़ा का ऑर्डर, और जैसे ही हम जोमेटो पर एक्सेप्ट करते हैं ऑर्डर को, वैसे ही हम जोमेटो पार्टनर ऐप पर एक टाइमिंग डालते हैं कि मेकिंग टाइम क्या होगा इस पिज़्ज़ा का। तो मैं अराउंड 20 मिनट का टाइम सेट करता हूं, क्योंकि 20 मिनट से पहले ही उस ऑर्डर को बनाकर मैं दे देता हूं जोमेटो वाले भैया को। एंड उसके बाद मैं निकल जाता हूं मार्केट, क्योंकि आज मार्केट से बहुत सारी चीजें लेके आनी है। एंड दिन में यार कभी-कभी ना दो चक्कर लग जाते हैं मार्केट के, जैसे कि आज मेरे साथ हुआ। तो सबसे पहले मैं जाता हूं जहां पर मुझे चीज़, केचप, बाकी सारी वीबा की चीज़ें मिल सकें, क्योंकि मैं अपने cloud kitchen में वीबा की चीज़ें यूज़ करता हूं। प्रमोशन के लिए नहीं बोल रहा, जस्ट ऐसे ही बता रहा हूं, क्योंकि मुझे ना ये कंपनी ठीक लगती है, इसके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं। तो चीज़ और बाकी सोर्सेज उठाकर मैं पहुंच जाता हूँ मंडी। मंडी में सबसे पहले मैं खरीदता हूँ कुछ एप्पल्स, क्योंकि मम्मी को सेब खाने थे। और यार 70 रुपये किलो दिए इसने मेरे को सेब, और वो भी वो वाले जो बहुत छोटे होते हैं। एक सेब तो 150 से 180 रुपए किलो थे। मैंने कहा भाई तू 70 रुपए वाले ही दे दे। एंड उसके बाद मुझे टिक्की बनाने के लिए कुछ मसाले चाहिए थे, तो मैं फटाफट से किराने की दुकान पर जाकर मसाले ले लेता हूँ एंड साथ में कुछ घर का सामान। और ये मैंने बाइक के ऊपर कैमरा सेट कर रखा है, तो फटाफट से सारी चीज़ें हो जाती है, कैमरा बार बार पकड़ना नहीं पड़ता। एंड फिर मैं निकल लेता हूँ घर, क्योंकि मुझे ये था कि फटाफट से घर पहुँच जाऊँ, कोई जोमेटो का ऑर्डर ना आ जाए। एंड घर जाकर हम टिक्की प्रिपेयर करते हैं। और यार मैंने एक बात नोट की है, जब भी हम आलू को 1-2 दिन फ्रिज में रखते हैं ना, मतलब आलू को बॉईल करो, फ्रिज में रखो कम से कम 2 दिन तक, एंड उसके बाद उसकी जो टिक्की बनाओगे ना, इतनी क्रिस्पी और इतना अलग टेस्ट आएगा टिक्की का। मतलब मैं तो शौक हो गया, क्योंकि कल जब हम आश्रम में गए थे बच्चों के, तो वहां पर जैसे ही हमने वो बर्गर डिस्ट्रीब्यूट किए, एक बर्गर हमने चख के देखा, अलग ही लेवल का उस टिक्की के अंदर टेस्ट आ रखा था। तो मैंने ठीक वैसे ही किया, एक दिन पहले आलू को बॉयल करके रखा और फ्रिज में रखने के बाद उनका जितना भी स्टार्च है वो सारा चला गया। एंड फटाफट से टिक्की प्रिपेयर की, उनको फ्रिज में सेट किया, और उसके बाद हमारे पास एक ऑर्डर आ जाता है पिज़्ज़ा का, और इस ऑर्डर ने ना तो बैंड बजा दी। मतलब ये ऑर्डर हमारे पास अराउंड 40 मिनट तक रखा रहा एंड जोमेटो राइडर आया ही नहीं। मैं जोमेटो राइडर को फोन ट्राई कर रहा हूँ, वो फोन नहीं उठा रहा, और जोमेटो ऐप के ऊपर सिर्फ इतना दिखा रहा है कि 5 मिनट में आ जाएगा। फिर मैंने कस्टमर को कॉल किया कि भाई आप कॉल कर लो, जोमेटो टीम से बात करो कि आपको नया राइडर मिले, क्योंकि ये वाला राइडर ना 30-40 मिनट हो चुके हैं और अभी तक आपका ऑर्डर मेरे पास रखा हुआ है, ऑर्डर खराब हो जाएगा, फिर उसके बाद कोई फायदा नहीं है उस चीज़ को खाने का। तो कस्टमर ने भी कनेक्ट किया। उसके बाद कस्टमर को जोमेटो वालों ने बोला कि हम आपको रिफंड कर देंगे सारा पैसा, एंड ऑब्वियसली वो पैसा रेस्टोरेंट की जेब से नहीं कटता। उसके बाद एक राइडर आया, मैंने उस राइडर को वो ऑर्डर दिया, जब मैंने उससे पूछा कि भाई यार बहुत टाइम लगा दिया, तो उन्होंने कहा कि यार मेरे पास तो अभी पाँच मिनट पहले ऑर्डर बजा था, कोई और राइडर था जिसके पास पहले ऑर्डर था। मैंने कहा सीरियसली यार टेस्ट की तो बैंड ही बज गई होगी। एंड ऑब्वियसली वही चीज़ हुई, जैसे ही मैंने रेटिंग देखी तो उस बंदे ने हमें तीन स्टार रेटिंग दी। मतलब खाना तो खाने लायक क्या ही बचेगा, इतने टाइम तक रखा रहा, चीज़ें ठंडी हो गई। मैंने कहा ठीक है यार, कभी कभी हो जाता है ये चीज़ें भी। एंड उसके बाद मैं जैसे ही टाइम मिलता है बॉक्सेज पैक करने लगता हूँ पिज़्ज़ा के, क्योंकि ये चीज़ें ना बहुत ही ज़्यादा टाइम सेव करती हैं कि हमारे पास बॉक्सेज रेडी हों, ठीक है, चॉपिंग की हुई सब्जियां हों, ताकि चीज़ें जल्दी से बन सके। क्योंकि जब भी ऑर्डर आता है हमारे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता, 20 मिनट तो ऐसे निकल जाते हैं जैसे कुछ था ही नहीं। एंड ये वाला ऑर्डर हमारे लिए बहुत ही खास था। एंड उन्होंने ऐसी बात बोली ना कि मैं शॉक हो गया कि मतलब उन्होंने कहा कि वैसे तो मैं डाइटिंग पर हूँ, बट आपके वीडियोस देख के ना मुझे बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है और मैं चाहती हूँ कि आपके पास से कुछ ऑर्डर करूँ, तो आप मेरे को बता दीजिए मैं क्या ऑर्डर करूँ। तो मैंने कहा कि कोई भी आप रिच वाला बर्गर कर लीजिए और साथ में अगर आपको पिज़्ज़ा करना है तो हमारा वेजी ओवरलोडेड पिज़्ज़ा ट्राई कीजिएगा, क्योंकि उसमें खूब सारी वेजीज होती हैं। तो पिज़्ज़ा उन्होंने अपने बच्चे के लिए ऑर्डर करना था और बर्गर खुद के लिए। तो उन्होंने कहा कि ये अच्छी बात है कि वेजीज वगैरह आप ज़्यादा डाल रहे हो। मैंने कहा हम वेजीज ज़्यादा ही डालते हैं अपने बर्गर और पिज़्ज़ा में। इसका रीज़न ये है कि जब भी मैं दूसरे रेस्टोरेंट वगैरह कहीं पे जाता हूँ तो मुझे भी ज़्यादा वेजीज वाली चीज़ें पसंद आती हैं, क्योंकि यार एक तो हम जंक फूड खा रहे हैं और ऊपर से मुझे लगता है कि अगर उसमें वेजीज ज़्यादा हों तो थोड़ा अच्छा फील होता है कि कुछ बुरा नहीं खाया। तो इसीलिए हमने उनका एक रिच वाला सुपर बर्गर बनाकर दिया एंड साथ में उनके बच्चे के लिए पिज़्ज़ा। एंड निधि को दोनों चीज़ें पसंद आई और हमें मिली फाइव स्टार रेटिंग। तो thank you so much Nidhi, आपने eat & bite को चूज़ किया अपने टेस्ट के लिए। एंड फटाफट से सारे ऑर्डर डिलीवर करके मैं निकल जाता हूँ फिर से मार्केट, क्योंकि यार एक तो ना शहर में अलग अलग कोनों में अलग अलग चीज़ें मिलती हैं। तो मैं अपने शहर के माल गोदाम रोड निकल जाता हूँ, क्योंकि यहाँ से मुझे लेने थे पिज़्ज़ा बॉक्सेस। मेरे को लग रहा था कि पिज़्ज़ा बॉक्सेस ख़त्म हो जाएंगे। पहले मैंने रूम में जाकर देखा, मैंने सोचा कि पिज़्ज़ा बॉक्सेस तो पड़े होंगे। तो जैसे ही मैंने देखा कि चार पांच डब्बे ही पड़े हुए हैं, मैंने कहा आज तो लाने पड़ेंगे वरना बैंड बज जाएगी रात को। एंड मैं शॉप पर जाकर पाँच पेटी ले लेता हूँ बॉक्सेस की। एक पेटी में I think पच्चीस आते हैं और अभी मेरे को नौ रुपये का बॉक्स पड़ रहा है। I know महंगा है बट क्या करे, अभी तो इतने का ही पड़ रहा है। फिर मैं फटाफट से भाग आता हूँ घर की तरफ और रास्ते में मुझे कुछ चीज़ें भी लेनी थी, जैसे मम्मी के लिए एक कमर दर्द की बेल्ट लेनी थी जिससे उनको कमर में सपोर्ट मिल सके, उनकी बैक पेन बहुत ज़्यादा रहती है। तो मैं सारी चीज़ें लेकर घर आ जाता हूँ और घर आकर मैं एक ऑर्डर बनाने लगता हूँ। और साथ में तन्नू भी बोलती है कि उसे भी बहुत मन है बर्गर खाने का एंड उसे रोटी खाने का भी मन नहीं है, तो एक बर्गर मैं तन्नू के लिए भी बना देता हूँ उस टाइम पर, जो कि कुछ ऐसा दिखता है। मतलब मेरे को तो बड़ा पसंद आया। मेरी खुद भूख बढ़ गई थी बट मैंने खाना खा लिया था तो उसी के लिए बर्गर बनाया। एंड रात को दो बजे तक हम ऑर्डर्स कंप्लीट करते रहे। एंड कुछ ऑर्डर्स में शूट करना पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मैसी भी हो जाती हैं और किचन में चांस नहीं मिलता कि कैमरा को जल्दी जल्दी मैं सेट करूं, बट जितना ज़्यादा हो सकता है मैं उतना ज़्यादा शूट करने की ट्राई करता हूँ।
एंड ऐसे ही हमारा पूरा दिन आज का निकल जाता है, पता ही नहीं चलता कब रात के दो बज गए। एंड बीच बीच में कुछ सब्सक्राइबर्स के कॉल भी आए जिनके कुछ सवाल थे, तो मैं साथ के साथ उनके सवाल भी लेता गया। एंड जो चीज़ें मुझे पता होती हैं वीडियोस के थ्रू या जब फोन करते हैं आप उसके थ्रू आप लोगों के साथ मैं शेयर करता रहता हूँ। एंड इसी तरीके से निकलता है पूरा दिन जब हम cloud kitchen रन करते हैं। एंड साथ में अगर आप एक यूट्यूब कंटेंट क्रिएटर हैं तो और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है, क्योंकि अभी रात के तीन बजे हैं और तीन बजे मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, क्योंकि सुबह आठ बजे ये व्लॉग पोस्ट होना है। तो बस यार यही चीज़ें थी जो आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। होप आपको आज का व्लॉग पसंद आया हो। जल्दी से आज के व्लॉग को प्लीज़ एक लाइक एंड शेयर कर देना। कमेंट में अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर छोड़ना, मैं ज़रूर रिप्लाई करने का कोशिश करूंगा। मिलते हैं कल के व्लॉग में। Bye bye.